नमस्कार and welcome you all India affairs, मैं हूं विकास। नाउ इस समय की जियोपॉलिटिकल अपडेट आर्मेनिया और azerbaijan को लेकर आ रही है। गाइस, आर्मेनिया और azerbaijan इन दोनों देशों के बीच काफ़ी समय से विवाद चल रहा है। ये दोनों देश अक्सर किसी न किसी बात को लेकर न्यूज में बने रहते हैं और ये दोनों देश सेंट्रल एशिया के अंदर आते हैं। यहाँ ईरान azerbaijan के जस्ट नीचे है। इसके अलावा जियो रजिया रूस जैसे देश भी इसके आसपास ही मौजूद है। अभी इन दोनों देशों को लेकर एक बड़ी खबर आई है, आप ये आर्टिकल देख सकते हैं। इसमें कहा गया है कि azerbaijan ने खुद को विजेता घोषित कर लिया है। इनका कहना है कि अर्मेनियन सेपरेटिस्ट ने खुद को Surrender कर दिया है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है। क्या सच में इस विवाद में azerbaijan की जीत हुई है या इसके पीछे कोई और बड़ी वजह है? गाइस, सबसे पहले हम इस पूरे विवाद को समझते हैं। दरअसल आर्मेनिया और azerbaijan के बीच एक जगह है जिसे nagorano karabakh कहा जाता है। ये पूरी तरह से azerbaijan के अंतर्गत आता है। इस मैप में आपको आर्मेनिया और nagorano karabakh सटा हुआ देखने को मिल जाएगा, लेकिन असलियत में ये दोनों अलग हैं। यहाँ पर एक कॉरिडोर मौजूद है जो इन दोनों को अलग करती है। और अभी जो विवाद चल रहा था आर्मेनिया और azerbaijan के बीच, ये इसी कॉरिडोर को लेकर चल रहा था। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर nagorano karabakh को azerbaijan का हिस्सा बताया गया है, लेकिन nagorano karabakh में जो लोग रहते हैं वो अपना एक अलग ही रूल फॉलो करते हैं। उनकी अपनी खुद की सरकार है और ये अपने ही नियम कानून से चलते हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो खुद को अर्मेनियन कहते हैं। उनका मानना है कि वो हमेशा से आर्मेनिया के साथ है। गाइस, ये सारा मुद्दा तब स्टार्ट हुआ था जब 1922 में सोवियत यूनियन का गठन हुआ था। तब से ये विवाद चल रहा है। आगे चलकर आर्मेनिया ने जब nagorano karabakh को अपना हिस्सा बताया तो सोवियत यूनियन ने इसे मानने से इनकार कर दिया और nagorano karabakh को azerbaijan का हिस्सा घोषित कर दिया गया। और इसके बाद nagorano karabakh के अर्मेनियन लोग और azerbaijan के लोगों के बीच में कई युद्ध हुए, जिसमें हजारों लोगों की जानें गई थी। जब भी इन दोनों देशों के बीच में युद्ध होता है तो रूस इनके बीच आकर बातचीत करके इन्हें शांत करता है, लेकिन कुछ समय बाद इनका विवाद फिर से शुरू हो जाता है और अभी भी वही विवाद चल रहा है। अभी जो रिपोर्ट आई है उसके अकॉर्डिंग azerbaijan ने कहा कि nagorano karabakh अब पूरी तरह से हमारा होने वाला है, यानी कि अब nagorano karabakh में कोई भी अर्मेनियन व्यक्ति नहीं होगा। गाइस, इस युद्ध में अब तक 200 लोगों की जान जा चुकी है और बुधवार को यहाँ पर अर्मेनियन सेपरेटिस्ट ने Surrender किया। इसके बाद अब दोनों के बीच में बातचीत चलेगी कि nagorano karabakh में किसका राज होगा। तो चलिए इस विवाद को और डिटेल में जानते हैं। इस इमेज में आप देख सकते हैं कि nagorano karabakh आर्मेनिया को एक कॉरिडोर से जोड़ता है जिसका नाम है लाचिन कॉरिडोर। इसी कॉरिडोर से जरूरत की चीजें आर्मेनिया से nagorano karabakh तक भेजा जाता है। अभी nagorano karabakh में रह रहे लोगों ने azerbaijan पर आरोप लगाते हुए कहा कि पिछले नौ महीनों में लाचिन कॉरिडोर को बंद कर दिया गया है, जिसके कारण उन्हें जरूरत की सामान भी नहीं मिल पा रही है। वे पानी, बिजली, इंटरनेट जैसी सुविधाएं भी नहीं ले पा रहे हैं। ये चीजें अभी चल ही रही थी तभी azerbaijan में मिसाइल से हमला हुआ और azerbaijan में रह रहे छह लोगों की मौत हो गई, जिसमें महिला और बच्चे भी शामिल थे। इसके बाद आक्रोश में आकर मंगलवार को azerbaijan ने युद्ध की घोषणा कर दी और nagorano karabakh में जहां पर अर्मेनियन सेपरेटिस्ट लोग रहते थे वहां हमला करना शुरू कर दिया। इसके बाद azerbaijan ने कहा कि हम किसी आम नागरिक को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते, हम बस उन सेपरेटिस्ट लोगों को टारगेट कर रहे हैं। तो इन दोनों का ये युद्ध मंगलवार और बुधवार तक चला, जिसमें nagorano karabakh में कुछ लोगों की मौत हुई। इसके बाद nagorano karabakh में जो सेपरेटिस्ट थे उन्होंने हार मान लिया और खुद को Surrender कर दिया कि अब वे युद्ध करने की हालत में नहीं है। तो अब इन दोनों के बीच में बातचीत होगी कि आगे क्या करना है। इस इमेज में आप देख सकते हैं यहाँ येवलाख ये जो जगह है यहीं पर इन दोनों के बीच में बातचीत होगी। ये बातचीत कल से ही शुरू हो चुकी है और हर बार के तरह ही इस बार भी रूस ने इनके बीच बातचीत करके इसे सुलझाने की कोशिश करेगा। वैसे तो रूस में पहले से रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है, लेकिन फिर भी रूस ने कहा कि वो इस बातचीत में शामिल होगा। तो ये थी अर्मेनिया और azerbaijan में चल रही युद्ध की पूरी जानकारी। आपको क्या लगता है गाइस, वो लोग रूस की बात सुनेंगे? वो लोग कह सकते हैं आप पहले अपना घर देखिए, आप खुद अपने घर में युद्ध कर रहे हैं और हमें शांत रहने के लिए बोल रहे हैं। तो इससे जुड़े कोई और जियोपॉलिटिकल अपडेट आता है तो हम सबसे पहले आपके पास लाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।